हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के daily current affairs के डिस्कशन में। तो आज का जो करंट अफेयर का डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें फर्स्ट टॉपिक की, तो हमारा पहला टॉपिक है आयुर स्वास्थ्य योजना के बारे में। स्टूडेंट्स, आयुर स्वास्थ्य योजना को अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के बारे में आपको पता होना चाहिए कि 2014 के समय में इस मिनिस्ट्री को कॉन्स्टिट्यूट किया गया। अब आयुष मिनिस्ट्री को क्यों कॉन्स्टिट्यूट किया गया, इसके बिहाइंड के अगर हम रीजन की बात करें तो आयुष मिनिस्ट्री बेसिकली हमारी जो ट्रेडिशनल हेल्थ की जो प्रैक्टिस हैं, जो ट्रेडिशनल हेल्थ की प्रैक्टिस हैं, जिसके अंदर आप देखें कि योगा है, यूनानी है, होम्योपैथी है, इस तरीके की जितनी भी हमारी ट्रेडिशनल जो हेल्थ की प्रैक्टिस हुआ करती थी, उन सबको प्रमोट करने के लिए एक सेपरेट मिनिस्ट्री को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, आयुष मिनिस्ट्री। उसके बिहाइंड में उसका जो मेन रीज़न यही था कि इनके थ्रू हमारी ट्रेडिशनल जो हेल्थ प्रैक्टिस है, मेडिसिनल मेडिकल साइंस से रिलेटेड, उन सबको यहाँ प्रमोट करना है। क्योंकि आप देखिए कि इंडिया के अंदर जो चरक हैं या सुश्रुत हैं, जो फादर ऑफ सर्जरी के रूप में या फादर ऑफ मेडिसिन के रूप में जिनको जाना जाता है, तो इंडिया में काफ़ी समय से उन्होंने सर्जरी को प्रमोट किया, सर्जरी के बारे में उनको नॉलेज थी, चरक को भी काफ़ी अच्छी मेडिसिन से रिलेटेड नॉलेज हुआ करती थी। तो इन सबको प्रमोट करने के लिए आयुष मिनिस्ट्री कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। उसी आयुष मिनिस्ट्री की एक योजना है, एक स्कीम है, आयुर स्वास्थ्य योजना। आयुर स्वास्थ्य योजना यहाँ पे सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। स्टूडेंट्स, आपको पता होना चाहिए कि सेंट्रल सेक्टर और सेंट्रल स्पॉन्सर के बीच में क्या रस, हाँ, डिफरेंस है। तो सेंट्रल सेक्टर अगर कोई स्कीम है तो कम्प्लीटली जो हंड्रेड परसेंट मनी है वो यहाँ पे स्पेंड किया जाएगा सेंटर के द्वारा। सेंटर के द्वारा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट मनी है वो सेंटर के द्वारा ही यहाँ पे स्पेंड किया जाएगा। तो ये है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। आयुर स्वास्थ्य योजना है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट हुआ करते थे, जिसमें आयुष का जो बेसिकली पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हैं उनका डेवलपमेंट और सेंट्रल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में ऐसे कुछ सेंटर्स हैं उनका यहाँ पे डेवलपमेंट करना था। तो इन दोनों स्कीम्स को यहाँ पे मर्ज किया गया है आयुर स्वास्थ्य योजना के थ्रू में। तो यहाँ पे जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम थी जिसमें ग्रांट इन एड दिया जाता था कि पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशंस को यहाँ पे आयुष सेक्टर से रिलेटेड जो पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हैं या इनिशिएटिव्स हैं उनको यहाँ पे प्रमोट करना है। तो इस बेसिकली एक स्कीम को मर्ज किया गया है। और सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस जिसके अंदर में को, कोई ऐसे एनजीओ जो सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस के रूप में वर्क कर रहे हैं, आयुष से रिलेटेड जो, जो भी नॉलेज है उसको प्रमोट कर रहे हैं। इसके अलावा आप ड्रग डेवलपर हैं, क्लिनिकल रिसर्च हैं, ऐसे नॉन प्रॉफिट कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो डेवलप कर रहा है उसको सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस के रूप में यहाँ पे डेजिग्नेट किया जाता था। तो इन दोनों स्कीम्स का यहाँ पे मर्ज किया गया है इस आयुष स्वास्थ्य योजना के थ्रू में। यहाँ पे बेसिकली आयुष स्वास्थ्य योजना के थ्रू फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशंस को, इंस्टीट्यूशंस को, जिसके उनकी फंक्शन और उनका जो फैसिलिटीज़ हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जो एक्टिविटी हैं आयुष सेक्टर से रिलेटेड, वो यहाँ पे डेवलप हो सकें। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें आयुष स्वास्थ्य योजना का जो सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस जो कंपोनेंट है, इसके अंदर बेसिकली इस्टेब्लिश करना है मेडिकल हेल्थ से रिलेटेड ऐसी यूनिट जो आयुष और एलोपैथी से रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो नॉन गवर्नमेंट में हो या गवर्नमेंट के अंदर में हो। इसके अलावा सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड करना है क्रिएटिव एंड इनोवेटिव प्रपोजल्स के थ्रू, जिससे यहाँ पे अपग्रेड किया जा सके। और यहाँ पे सपोर्ट क्रिएटिव इनोवेटिव प्रपोजल्स को सपोर्ट में के रूप में सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस है उनको डेवलप करना है ऐसे इंस्टीट्यूशन जहाँ पे रिसर्च की जा सके आयुष से रिलेटेड जो सेक्टर्स हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे टेन करोड़ का टेन करोड़ का जो यहाँ पे मैक्सिमम जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो प्रोवाइड किया जाएगा पीरियड ऑफ थ्री ईयर के लिए। ऐसे कुछ सेंट्रल ऑफ एक्सीलेंस यहाँ पे पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशंस में डेवलप होते हैं आयुष सेक्टर से रिलेटेड, तो उनको तीन साल के लिए दस करोड़ यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये कुछ बातें थी आयुष स्वास्थ्य योजना के बारे में। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ये कम आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक है इन्वायरमेंट सोशल गवर्नेंस के बारे में। Students, environment social governance basically एक कॉन्सेप्ट है, एक टर्म है जिसे कोइन किया गया है, जिसके अंदर बताया गया है कि जो इन्वेस्टर हैं, जो इन्वेस्टर अगर कहीं पे भी इन्वेस्ट करते हैं, कोई भी बेसिकली कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से रिलेटेड कोई वर्क है, तो उसका इन्वायरमेंट के ऊपर कैसा इफेक्ट होगा, उस बेसिकली कोई भी ऐसा इनिशिएटिव लिया जाता है उसका सोशल के क्या इफेक्ट होगा, तो इसका कैलकुलेशन को बेसिकली ई एस जी के रूप में जाना जाता है, इन्वायरमेंट एंड सोशल गवर्नेंस का। इंडिया के अंदर जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स है, इस जो कंप्लीट मैटर है उसको डील करती है। तो इन्वायरमेंट सोशल गवर्नेंस इंडिया के अंदर जो पहली बार कमेंस किया गया था 2009 के अंदर इसको कमेंस किया गया था ministry of corporate ministry of corporate affairs के द्वारा में। यहाँ पे वॉलेंट्री जो गाइडलाइन है कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से रिलेटेड, वहाँ पे इसको ऐड किया गया कि कोई भी ऐसा इनिशिएटिव लिया जाता है। आप सपोज कीजिए कि कोई स्कूल के अंदर अगर किसी को कंपनी के द्वारा कुछ स्टेशनरी से रिलेटेड जो सामान है वो डोनेट किया जाता है, तो वहाँ उसका क्या इफ़ेक्ट हो रहा है, किस तरीके से वहाँ पे इन्वायरमेंट के ऊपर में जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में या सोशल गवर्नेंस के रूप में किस तरीके से वहाँ पे चेंज आ रहे हैं, तो उन सब के बारे में यहाँ पे डील किया जाता है इन्वायरमेंट एंड सोशल गवर्नेंस के अंडर में। स्टूडेंट्स, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2022 और 23 के रूप में बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड सस्टेनेबिलिटी एक रिपोर्ट है जिसको कौन पब्लिश करता है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है, business responsibility and sustainability report. तो उसके अंदर में मैंडेटरी किया गया है कि ऐसी कंपनी जो business responsibility and sustainability report के अंदर में टॉप हज़ार के अंदर जिनका लिस्टेड रही हैं, टॉप थाउजेंड के अंदर जो आई हैं, उन कंपनीज को यहाँ पे बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड reporting को रिप्लेस करना है। उसके साथ में उनको इन्वायरमेंट एंड सोशल गवर्नेंस का जो कॉन्सेप्ट है उसको यहाँ पे यूज़ करना है उनके वर्किंग स्टाइल के अंदर में, उनका जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उन सब एक्टिविटीज़ के अंदर में। तो बेसिकली इस जो टर्मिनोलॉजी है इसको आप यूज कर सकते हो अपने आंसर्स के रूप में कि जो एग्जिस्टिंग यहाँ पे बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड reporting जो कॉन्सेप्ट है उसको रिप्लेस करते हुए यहाँ पे इन्वायरमेंट एंड सोशल गवर्नेंस को यूज़ किया जाने लगे जाएगा कॉरपोरेट सेक्टर के अंदर में। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है एशियन जाइंट टॉर्टोइज के बारे में। रिसेंटली इसको हमारे एक नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है जिसका एक नेशनल पार्क है, वहाँ पे इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। एशियन जाइंट टॉर्टोइज की अगर हम बात करें तो सॉफ्ट रिलीज किया गया है एशियन जाइंट टॉर्टोइज का। इसके थ्रू इनका जो कंजर्वेशन है, जो रीपॉपुलेशन है, उसको यहाँ पे बूस्ट किया जा सके। सॉफ्ट रिलीज एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर captive raising species into the wild, जो कैप्टिव एरिया में ऐसी स्पीसीज इसको डेवलप करने के लिए कैप्टिव एरिया के अंदर उसको कंजर्व किया जाता है, प्रोटेक्ट किया जाता है और फिर उसको वाइल्ड एरिया में एक लिमिटेड वाइल्ड एरिया के अंदर उसको रिलीज किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें एशियन जाइंट टॉर्टोइज के बारे में तो बांग्लादेश, इंडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया ऐसे कुछ स्टेट कंट्रीज हैं जहाँ पे पाया जाता है एशियन जाइंट टॉर्टोइज। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इसके डाइट की तो बम्बू सूट है, इसके अलावा ट्यूबर्स है और ऐसे कोई जूसी वेजिटेबल्स हैं, वेजिटेशंस हैं जहाँ पे ये पाए जाते हैं। फ्रॉग को भी ये ईट करते हैं। हंटिंग इनके कंजप्शन के, ह्यूमन अपने कंजप्शन के लिए इनको हंट करता है, तो हंटिंग की वजह से इनका जो बेसिकली मेन इनको थ्रेट है जो फेस होती है। इसके अलावा हैबिटाट लॉस है, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ हैं जैसे कंस्ट्रक्शन है, slash and burn. Slash and burn basically आपको पता होना चाहिए कि हमारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा स्लैश एंड बर्न या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर की जो प्रैक्टिस है वो की जाती है, जिसको झूम कल्टीवेशन के रूप में भी जाना जाता है। स्टूडेंट्स, अगर हम एशियन जाइंट टॉर्टोइज की बात करें, इनका IUCN status critically endangered है। साइट्स के अंदर इनको अपेंडिक्स सेकंड के अंदर रखा गया है और हमारा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसका यहाँ पे शेड्यूल फोर के अंदर में इनको रखा गया है एशियन जाइंट टॉर्टोइज को। अभी इनको नॉर्थ ईस्ट के जिस स्टेट के अंदर में रिलीज किया गया है वो है नागालैंड। नागालैंड के अंदर ही एंड नतांगी नेशनल पार्क पाया जाता है। इसका जो आई है वो साइलेंट है। नतांगी नेशनल पार्क, नतांगी जो नेशनल पार्क है, नतांगी नेशनल पार्क बेसिकली 1923 के समय में जब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ये एरिया आया करता था नागालैंड के अंदर में, तो वहाँ पे इनको प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में इस्टेब्लिश किया गया। बाद में इसको नतांगी नेशनल पार्क के रूप में डेवलप किया गया है। मेन जो फ्लोरा वहाँ पे पाया जाता है थिक रेन फॉरेस्ट हैं, वो एक नेचुरल हैबिटाट बनते हैं बहुत सारी स्पीसीज के लिए। क्योंकि आप देखिए कि हमने जब जब जो हमारी जीसी लियोंग की बुक है जिसके अंदर हमने वेट एंड एवरग्रीन फॉरेस्ट का जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके बारे में रीड किया था, तो वहाँ पे हमने देखा था कि कैसे जहाँ पे वेट एंड एवरग्रीन या बहुत सारी बारिश होती है वहाँ पे बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है वो बहुत सारी पाई जाती है। तो बहुत सारे ऐसे जो नए नए एनिमल हैं उनके रूप में, उनके एक हैबिटाट के रूप में नतांगी नेशनल पार्क होम के रूप में वर्क करता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी बारिश होती है और बेसिकली ये बताया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्योना की, तो बफेलो मिलते हैं, हुलोक गिबोन हैं, टाइगर हैं और वाइल्ड डॉग हैं, फ्लाइंग स्क्वायरल्स हैं, ऐसे काफ़ी सारी स्पीशीज़ हैं वो वहाँ पे पाई जाती हैं। तो यहाँ पे आपका एक होमवर्क है कि नतांगी नेशनल पार्क कौन से स्टेट का नेशनल पार्क है और कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पाया जाता है, क्या ये ये सिंगल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है या मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ये पाया जाता है, तो इसके बारे में आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना नतांगी नेशनल पार्क के बारे में। तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा करंट अफेयर। हमने यहाँ पे Asian giant tortoise Nattangi national park के बारे में देखा, एनवायरनमेंट एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के एनवायरनमेंट एंड सोशल गवर्नेंस के बारे में देखा, कैसे मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा इसको प्रमोट किया गया है, और हमने यहाँ पे आयुष स्वास्थ्य योजना के बारे में देखा। तो स्टूडेंट्स बने रहिए आप हमारे साथ, हम कंटिन्यू इस तरीके से आपको करंट अफेयर सभी जो टॉपिक्स हैं वो कवर करते रहेंगे। Thank you students, thank you very much.